नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TARGET AT 1 पे। मैं हूं अमृता और आज जिस टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं वो है TGT BIOLOGY का टॉपिक fungi pythium, जो कि आपकी बॉटनी के सिलेबस का एक हिस्सा है। अगर आपने बॉटनी का सिलेबस देखा होगा तो उसमें फर्स्ट सेक्शन में एल्गी और जो नेक्स्ट है वो आपको fungi पढ़ना है, और fungi में जो स्पीशीज़ आपको पढ़नी है वो है म्यूकोर और राइजोपस के बाद पाइथियम। तो अकॉर्डिंग टू सिलेबस हमने राइजोपस की जो लाइफ साइकिल और जो स्ट्रक्चर था और उससे जो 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 डिजीज़ कॉज होती थी उन सारी के ऊपर हमने फ़िलहाल चर्चा कर ली है। और अब हम बात करने वाले हैं पाइथियम के स्ट्रक्चर यानी कि vegetative structure के बारे में, और जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम बात करेंगे लाइफ साइकिल ऑफ पाइथियम के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक जनरल सी इन्फॉर्मेशन उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जो TGT या PGT biology की preparation कर रहे हैं। अगर आप भी हमारे साथ मिलकर अकॉर्डिंग टू सिलेबस और डेली स्टडी करना चाहते हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel TARGET AT 1। और अगर आप UP TET, C TET, D triple S B, N V S, K V S या किसी भी सुपर टेट की एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें हमारा चैनल TARGET AT 1। वहाँ पे आपको गाइडेंस और क्या पढ़ना है और कौन-कौन सी थ्योरीज जो इम्पोर्टेंट है वो सभी आपको पता चल जाएंगी। और अगर आप daily PDF और स्टडी मटेरियल लेना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं बायोलॉजी के सिलेबस के लिए जुड़े हमारे TARGET TET, TGT, PGT biology section के साथ में, चैनल के साथ में, जो कि आपको टेलीग्राम पे अवेलेबल है। और अगर आप यूपी टेट, सुपर टेट की preparation कर रहे हैं तो 2021 शिक्षक भर्ती के नाम से हमारा एक चैनल है, उससे भी आप जुड़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब आज की वीडियो का पार्ट यानी कि पार्ट 1। आज हम बात करने वाले हैं पाइथियम के बारे में। तो vegetative structure पढ़ने से पहले it is very important for us to know about systematic position of fungi Pythium. तो पाइथियम की जो सिस्टमैटिक पोजीशन है वो जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि एक जनरल सा शेक ऑफ नॉलेज आपको पता होना चाहिए, क्योंकि जब हमने एलेक्सोपॉलस और मिम्स की क्लासिफिकेशन पढ़ी थी तो उसके अकॉर्डिंग ये कहाँ पे एग्जिस्ट करता है सिस्टमैटिकली, ये भी चीज़ आप सभी को जानना ज़रूरी है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले सिस्टमैटिक पोजीशन। सॉरी, जो किंगडम है पाइथियम का वो है माइकोटा, और जो डिवीजन है वो है you mycota, और जो सब डिवीजन है वो है मैस्टिगो माइकोटा, और जो क्लास है वो है ऊमाइसीट्स, और ऑर्डर है फेनेरोस्पोरेल्स, और जो फैमिली है वो है पाइथिएसी, और स्पीशीज़ आप सभी को पता है पाइथियम।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे बात करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन की, यानी कि आपसे एग्जाम से पूछा जा सकता है कि कौन सी स्पीशीज़ है पाइथियम की जो कि जो कि डैम्पलिंग ऑफ सीडलिंग के लिए के लिए रिस्पॉन्सिबल है। या फिर आपसे क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि fungi की ऐसी कौन सी स्पीशीज़ है जो जो फ्रूट रॉट डिजीज़ के लिए शुगर बीट्स की रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है, तो इस टाइप से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्लाइड है ये, अगर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं तो और भी अच्छा है। तो चलिए देखते हैं पहले कौन सी स्पीशीज़ हैं पाइथियम की जो कि अलग अलग डिजीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। तो सबसे पहले है पाइथियम डेब्रियनम। ये जो स्पीशीज़ है वो डैम्पलिंग ऑफ सीडलिंग्स के लिए टोबैको में रिस्पॉन्सिबल होती है। अच्छा, ये डिजीज़ क्या है इसके बारे में थोड़ा सा आप सबको जानना ज़रूरी है। डैम्पलिंग ऑफ सीड्स जो होती है ये सीड्स के अंदर की, यानी जो छोटे छोटे सैम्पलिंग सीडलिंग्स के आप लगाते हैं तो उसके बाद जो छोटे छोटे दो पत्ती के पौधे निकलते हैं, तो जब इस वायरस का यानी कि पाइथियम का इन्फेक्शन होता है रूट्स के अंदर, तो जो छोटे छोटे सीड्स होते हैं वो गिरना स्टार्ट हो जाते हैं, यानी कि पहले मुरझाना स्टार्ट होते हैं और फिर गिरना स्टार्ट हो जाते हैं ज़मीन पे। और कई समय तक ये पता ही नहीं चल पाता, यानी कि जो जो टाइम पीरियड होता है डेवलपमेंट का सीडलिंग्स का, जब वो पता नहीं चल पाता कि किस कारण ऐसा हो रहा है, तब तक प्लांट पूरा सूख चुका होता है। ठीक है, तो यही इन्फेक्शन है और जो सिम्टम्स होते हैं डैम्पलिंग ऑफ सीड्स के, ये दो फेजेस में होते हैं। ठीक है, प्री इमरजेंस और पोस्ट इमरजेंस फेज, दो फेजेस में होते हैं। तो इतना आपको डीप में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको डीप में पढ़ना है तो आप हमारे PDF जो है या स्टडी मटेरियल है वो हमारे telegram channel यानी कि targeted TGT PGT biology के साथ में जुड़ करके ले सकते हैं। अच्छा, नेक्स्ट जो है पाइथियम जो की जो नेक्स्ट स्पीशीज़ है, ठीक है, वो रिस्पॉन्सिबल होती है फ्रूट रॉट डिजीज़ के लिए, यानी कि जो जो नंबर टू की स्पीशीज़ है वो रिस्पॉन्सिबल होती है फ्रूट रॉट डिजीज़ के लिए शुगर बीट्स या कुकुरबिट्स के लिए। कुकुरबिट्स मीन्स ऐसी स्पीशीज़ जो कि कुकुरबिटेसी फैमिली को बिलोंग करती हैं, जैसे कद्दू, कुमड़ा, लौकी, खीरा, तो ये सारी जो हैं वो कुकुरबिट्स कहलाती हैं। ठीक है, तो उन सभी में जो फ्रूट्स होते हैं वो सड़ना शुरू हो जाते हैं, यानी कि अपने आप ही उनके अंदर छोटे छोटे पैचेस आ जाएंगे ब्राउन कलर के और उसके बाद वो सड़ कर गिर जाते हैं। ठीक है, कई कई बार लोगों को लगता है कि जो सड़ने या पानी पानी ज़्यादा लगने की वजह से जो सीड्स हैं वो सड़ गए, पर एक्चुअली क्या होता है, फंगल इन्फेक्शन होता है पाइथियम का। ठीक है, नेक्स्ट है पाइथियम ग्रामिनी कोलम। तो ये जो है फुट रॉट ऑफ वीट के लिए रिस्पॉन्सिबल है। जो वीट का जो स्टेम होता है उसका जो एक बिल्कुल लोअर सेक्शन होता है वो कभी-कभी गल जाता है जब पानी का प्रॉपर सप्लाई मिलता है और कई-कई दिनों तक जब धूप नहीं होती और आसपास कहीं से इन्फेक्शन मिल जाता है पाइथियम का, इन that case की वीट का जो लोअर सेक्शन है वो सड़ना स्टार्ट कर देता है। और ये किसकी वजह से होता है, पाइथियम ग्रामिनी कॉलम की वजह से।
नेक्स्ट पे आते हैं कि नेक्स्ट जो स्पीशीज़ है चौथी पाइथियम मैरेटोनियम, ठीक है। इसमें क्या होता है कि fruit rot of sorry foot rot of ginger इसके लिए पाइथियम रिस्पॉन्सिबल होता है। इसके सिम्टम्स क्या हैं कि जो जिंजर की जो जड़ें हैं, आपने देखा होगा राइजोम होती हैं ये कुछ इस टाइप की, ठीक है। तो यहाँ पे से क्या होता है, किनारे किनारे जहाँ से आईज निकलती हैं, ठीक है, यहाँ का जो एरिया वो सड़ना स्टार्ट कर देता है और जो नई यहाँ से स्टेम्स निकलनी होती हैं ये सब सड़ने से, सड़ने की वजह से, ये जो आईज़ है वो सड़ने की वजह से जो नई जो ब्रांचेज निकलनी होती है वो नहीं निकल पाती। तो यही है इंपॉर्टेंट सिम्टम्स इन सारी डिजीज़ के लिए। तो ये चीज़ आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन्हें ध्यान में रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए क्योंकि इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आते हैं। चलिए, ये जो हमने अभी बात करी प्री इमरजेंस और पोस्ट इमरजेंस फेज़ की, जो कि डैम्पलिंग ऑफ सीडलिंग्स के लिए पाइथियम डेब्रिएटम जो रिस्पॉन्सिबल है उसके लाइफ साइकिल या जो इंक्यूबेशन पीरियड है उनके लिए ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। तो ये सारा मटेरियल आपको मिल जाएगा हमारे telegram channel पे, ठीक है। फिलहाल हम यहाँ पे बात कर रहे हैं vegetative structure या माइसीलियम के बारे में पाइथियम के, ठीक है। आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, जितना चीज़ें हम यहाँ पे यूट्यूब में डिस्कस करते हैं वो सभी टेलीग्राम पे आपको ईजिली अवेलेबल है, ठीक है। लेकिन जो चीज़ें आप यहाँ पे देखते हैं, ठीक है, आपको यहाँ पे प्लस पॉइंट भी पता चल जाता है, लेकिन वहाँ पे आपको सिर्फ वही मटेरियल मिलता है जो आप PDF में पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए आपको यूट्यूब वीडियो अगर अच्छी लगे तो ज़रूर देखिएगा, ठीक है, और एक लाइक ज़रूर दीजिएगा गाइस, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है इन सारी वीडियोज़ को आप सभी तक पहुँचाने में। तो चलिए अभी आते हैं वीडियो पे। Vegetative structure जो होता है, या माइसीलियम कहें या हाइफे कहें, ठीक है, माई पाइथियम का, वो हाईली ब्रांच्ड होता है, ठीक है, हाईली ब्रांच्ड और एसेप्टेट होता है। एसेप्टेट मीन्स हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था कि जब सेल के बीच में कोई वॉल नहीं होती, that condition is known as aseptate, ठीक है। और सीनोसिटिक दैट मीन्स कि पूरा जो माइसीलियम है, जो या जो हाइफे है, इसमें कई सारे न्यूक्लियस हैं, लेकिन इनके बीच में कहीं भी सेप्टा नहीं है। That condition that condition is known as coenocytic, ठीक है। इनका जो सेप्टा है वो पुराने माइसीलियम में ज़्यादा एग्जिस्ट करता है, यानी सेप्टा अगर एग्जिस्ट भी करेगा तो जब माइसीलियम काफ़ी पुराना हो जाएगा तब ये जो नए नए या जो जुवेनाइल सेप्टाज हो, सॉरी जो जुवेनाइल माइसीलियम होते हैं उनके अंदर एग्जिस्ट नहीं करता हाइफा, सॉरी सेप्टा, ठीक है। इनका जो इनके जो हाइफा होते हैं उनके बीच में कुछ इंटरसेलुलर हाइफे के बीच में सॉरी कुछ इंटरसेलुलर स्पेसेस दिखाई देती हैं, ठीक है, और आगे चल के यह हाउस्टोरिया के फॉर्म में डेवलप होती है, ठीक, कुछ इस टाइप का। ये जो बेस है या सबस्ट्रेटम है, इनके नीचे कुछ इस टाइप का डेवलप होता है, ठीक है।
इन्हें कहा जाता है हाउस्टोरिया। ये रूट्स की तरह फंक्शन करती हैं, जैसे कि राइजॉइड्स, राइजोपस में राइजॉइड्स का फंक्शन था रूट्स की तरह, उसी तरीके से हाउस्टोरिया का भी फंक्शन होता है pythium में। ठीक है, क्या फंक्शन होता है? Absorption of food material from the host. यानी pythium जिस भी प्लांट के ऊपर अटैक करता है, क्योंकि फंगस है तो जिस प्लांट के ऊपर भी अटैक करता है वहाँ से फूड एब्जॉर्प्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ठीक है, और मेनली ये कहाँ से फूड एब्जॉर्ब करता है? होस्ट की बॉडी से। ठीक है, क्योंकि एक पैथोजन की तरह एक्ट। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो कि vegetative structure के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट थे, उन उस सारे कॉन्टेक्स्ट में हमने भी बात कर ली है। ठीक है, अच्छा अब आप सोचेंगे आपकी vegetative structure हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है गाइस, तो जब आप लाइफ साइकिल पढ़ेंगे और जब आप रिप्रोडक्शन पढ़ेंगे तो उन सारी चीज़ों के लिए आपको स्ट्रक्चर को जानना बेहद ज़रूरी है। ठीक है, और सिम्टम्स और क्या-क्या जो डिजीज़ ये कॉज करता है तो उन सारी चीज़ों के लिए vegetative structure जानना बेहद ज़रूरी है। तो इसलिए अगर आपने हमारे कोई भी स्पीशीज़ देखी है, चाहे एल्गी की या fungi की, तो अगर आप रिप्रोडक्शन देख रहे हैं तो vegetative structure ज़रूर देखिएगा, और जो भी है आपको प्लेलिस्ट में अवेलेबल हो जाएगा ईजीली अगर आप tgt या pgt की preparation कर रहे हैं। ठीक है, तो चलिए हमने अभी vegetative structure की बात ही करी है, तो एक छोटा सा स्लाइड आप सभी के लिए आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। ठीक है, ये जो आपको माइसीलियम दिख रहा है, ठीक है, काफ़ी कॉम्प्लेक्स और हाईली ब्रांच दिखाई दे रहा है, यह है माइस, ये है माइसीलियम pythium का। ठीक है, जो आपको बिल्कुल क्लियरली दिखाई देगा कि यहाँ पे कहीं पे भी सेप्टा नहीं है। ठीक है, कोई भी वॉल नहीं है, लेकिन हाँ यहाँ जो इनका स्ट्रक्चर है वो सीनोसिटिक आपको दिखाई देगा, छोटे-छोटे ब्लैकिश यहाँ पे छोटे-छोटे न्यूक्लियस दिखाई देंगे। ठीक है, यानी कि न्यूक्लियस पूरे के पूरे इनके माइसीलियम में या हाइफे में फ्रीली मूवेबल होता है, और यही जो टर्म है यहीं पे सीनोसिटिक यूज़ होता है। ठीक है, और सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग is कि ये हाईली ब्रांच्ड होता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें रिस्पॉन्सिबल होती हैं किसी भी pythium के को इन्फेक्शियस बनाने के लिए, तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। और एक चीज़ और गाइस कि अगर आपको ये सारी चीज़ें हमारे telegram channel पे चाहिए तो उसका डिस्क्रिप्शन आपको मिल जाएगा, आ, उसका डिस्क्रिप्शन आपको डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, और वहाँ पे लिंक पे क्लिक करके आप हमारे telegram channel से जुड़ सकते हैं। तो चलिए अमृता को दीजिए इजाज़त, मिलते हैं कुछ और कॉन्सेप्चुअल वीडियोज़ के साथ में, तब तक के लिए।